क्या आप स्मोक करते हैं?
नहीं।
क्या आपने अभी तक ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया?
नहीं।
ये फंस गया।
अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि आज का वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। अगर आप स्मोक नहीं करते हैं तो बहुत ही अच्छी बात है और मेरी तरफ से आपको सैल्यूट है। तो आज का वीडियो जो होने वाला है वो उन लोगों के लिए होने वाला है जो लोग स्मोक करते हैं और वो लोग के लिए स्पेशली जो लोग इन स्मोकर्स के आसपास भी रहते हैं। तो हेलो एवरीवन, नमस्कार সকলোকে, मैं सुनील आपको स्वागत करता हूँ एक और नई वीडियो के साथ हमारे Cancer Awareness Club पे। जैसे कि हम सबको पता है कि सिगरेट स्मोक करने से हमें कैंसर हो सकता है। हमें ये भी पता है कि सिगरेट में ऐसे 70 नोन carcinogenic agents पाए जाते हैं जिससे कि हमें कैंसर हो सकता है। एक और बात जो कि है, जो सिगरेट होता है वो ग्रुप वन carcinogenic agents में आता है, जिसका मीनिंग ये है कि आपको डायरेक्ट वे में कैंसर हो सकता है। बट जो लोग स्मोक नहीं करते हैं वो लोग भी ज़्यादा खुश मत होइए, क्योंकि आपको भी कैंसर हो सकता है और वो भी सिगरेट से।
अरे कहना क्या चाहते हो?
लोग स्मोक नहीं करते हैं वो लोग शायद ये सोच रहे हैं कि जब मैं स्मोक ही नहीं करता तो मुझे कैंसर कैसे हो सकता है।
रुको जरा, सबर करो।
तो सबसे पहले हमें ये समझना होगा कि सिगरेट से हमें तभी कैंसर हो सकता है जब हम सिगरेट में प्रेजेंट carcinogenic agents को अंदर ले, डायरेक्ट वे में या फिर इनडायरेक्ट वे में। carcinogenic agents को हम तीन तरीके से अंदर लेते हैं जो कि हमें नहीं लेना चाहिए। जो पहला वे है वो है फर्स्ट हैंड स्मोकिंग, जो दूसरा वे है वो है सेकेंड हैंड स्मोकिंग और जो तीसरा है वो है थर्ड हैंड स्मोकिंग। तो सबसे पहले हम बात करेंगे फर्स्ट हैंड स्मोकिंग के बारे में। फर्स्ट हैंड स्मोकिंग हम तब कहेंगे जब एक व्यक्ति सिगरेट को डायरेक्टली स्मोक करते हैं, यानी कि सिगरेट में प्रेजेंट उन carcinogenic agents को डायरेक्टली अपने अंदर लेते हैं, तो उसे हम फर्स्ट हैंड स्मोकिंग कहेंगे। तो दूसरा है second hand smoking. Second hand smoking हम तब कहेंगे जब पहला व्यक्ति स्मोक कर रहा है और वो उन carcinogenic agents को एनवायरनमेंट में रिलीज़ कर रहा है एक्सहेल करने के बाद, और जब उसी टाइम उस जगह पर एक दूसरा व्यक्ति आके उन carcinogenic agents को इनहेल करता है तो उसे हम सेकेंड हैंड स्मोकिंग कहते हैं, जो कि डेंजरस है। और जो तीसरा है वो है third hand smoking. Third hand smoking हम तब कहेंगे जब सपोज़ कीजिए कि मैं स्मोक कर रहा हूँ, जो कि मैं नहीं करता एक्चुअली, मैं स्मोक कर रहा हूँ, स्मोक करने के बाद मैं एक्सहेल करता हूँ उन carcinogenic agents को। तो एक्सहेल करने के बाद सपोज मैं इस फ़ोन पे स्मोक करने के बाद एक्सहेल करता हूँ, एक्सहेल करने के बाद वो carcinogenic agents इस फ़ोन के सरफेस में अटैच हो जाएगा। अटैच होने के बाद क्या होगा, कोई दूसरा व्यक्ति आएगा जो कि स्मोक नहीं करता है तो इस फ़ोन को पकड़ेगा, पकड़ने के बाद वो जो carcinogenic agents होता है वो इसके हाथ में अटैच हो जाएगा। उसके बाद क्या होगा, जब वो बिना हाथ धोए कुछ एनी फूड आइटम्स कुछ भी हो सकता है वो खाएगा तो वो carcinogenic agents उसके अंदर चला जाएगा। तो ये होता है थर्ड हैंड स्मोकिंग।
ये बड़ी अच्छी बात कही आप।
अब तो आप लोग समझ ही चुके होंगे कि सिगरेट स्मोक करना या फिर जो लोग सिगरेट स्मोक करते हैं उनके आसपास भी रहना कितना ज़्यादा खतरनाक साबित हो सकता है। तो जो लोग आप लोग के आसपास स्मोक करते हैं उनको कृपया समझाइए कि स्मोक करना कितना ज़्यादा हार्मफुल होता है, ना कि उनके लिए साथ ही साथ आपके लिए भी। तो आज का वीडियो अगर आपको थोड़ा सा भी इन्फॉर्मेटिव लगा तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना ना भूलिए। Together we can.